फ्रेंड्स, प्रश्न है, मुलजिम और मुजरिम में क्या अंतर होता है? आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। मुलजिम और मुजरिम यानी कि आरोपी और अपराधी दोनों होने में दिन रात का अंतर होता है। आइए समझते हैं, दोनों शब्दों का अलग अलग शब्दों में जानते हैं। पॉइंट नंबर एक, मुलजिम किसे कहते हैं? जब किसी पर किसी Crime का आरोप लगता है तो वह आरोपी या मुजरिम कहलाता है। जैसे कि किसी को किसी केस में अरेस्ट किया गया तो वह आरोपी या मुलजिम कहलाएगा। पॉइंट नंबर दो, मुजरिम किसे कहते हैं? मुजरिम का अर्थ होता है जिसके विरुद्ध अदालत ने किसी अपराध को सिद्ध मान लिया हो। जैसे ही आरोप सिद्ध हो जाता है तो वह अपराधी या मुजरिम कहलाता है। तो जब किसी को कोर्ट सजा सुना दी जाती है तो कोर्ट उसको मुजरिम करार देती है। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ कि ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आता है, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।